भाई गर्मा गर्म मटर पनीर खाना तो हर किसी का फेवरेट होता है और जब पनीर बना हो अपने घर के फ्रेश मसालों से, फिर तो इसके स्वाद का कोई जवाब ही नहीं। तो वैसे आपने मटर पनीर तो बहुत तरीके से बना के खाई होगी, लेकिन आप इसे मेरे तरीके से बना के देखना, आपको बहुत ही टेस्टी बनेगी और आपकी मटर पनीर बहुत जल्दी भी बन के तैयार होगी। तो सबसे पहले हम इसका एक मसाला बना के तैयार करेंगे, जिसके लिए हमने प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन सबको थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से पेस्ट बना लेंगे, जिससे कि हमारी ग्रेवी बन सके। अब हम अपने घर का फ्रेश गर्म मसाला बनाएँगे, इससे हमारी मटर पनीर बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। वैसे तो आप बाहर का भी गरम मसाला यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप एक बार इस तरीके से बना के देखना, आपको फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त मिलेंगे। ये सारे खड़े गरम मसाले आपको मार्केट में आसानी से अवेलेबल हो जाएँगे तो आप वहाँ से भी परचेज़ कर सकते हो। फिर गरम मसाला लेने के बाद हम इसे कुछ देर के लिए भूनेंगे, जब तक ये गरम मसाले हमारे अच्छे से चटक जाएँगे, फिर हम इसे मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे। अब हम तड़का मारेंगे अपने सरसों के तेल में थोड़े से ज़ीरा से और तेज़पत्ता से, फिर अपना पूरा मसाला डालकर हम इसमें डालेंगे थोड़ा हल्दी पाउडर, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, हींग डालेंगे। मटर डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और हम इसे ढक देंगे और मसाले को हम पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भुनने देंगे। जब मसाला हमारा अच्छे से भुन के तैयार हो जाएगा तो देखो कितना बढ़िया हमारा मसाला अच्छे से भुन के तैयार हो गया है। अब यहाँ पर ऑयल भी सेपरेट हो गया। अब हम अपने पनीर डालेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर पनीर को फ्राई करके भी डाल सकते हो। मुझे ऐसे ही पसंद है तो मैंने ऐसे ही डाल दिया। अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद आप चाहो तो इसे ग्रेवी भी कर सकते हो। थोड़ा लटपटा खाने के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे। अच्छे से ग्रेवी में उबाल आ जाए, फिर जो हमने गरम मसाला अपना बना के डाला है वो डालेंगे और ऊपर से हम धनिया गार्निश करेंगे। फिर आप इसे अपने रोटी के साथ खाओ, पुलाव के साथ खाओ, खाने में बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। बहुत ही टेस्टी हमारी ये मटर पनीर बन के तैयार है। बिल्कुल गाँव वाला टेस्ट आएगा, जो हमारा सौंधा सौंधा टेस्ट आता है गरम मसाले का, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो आपने मटर पनीर तो बहुत खाई होगी। आप मेरे कहने पर एक बार इस तरीके से बना के देखना, बहुत झटपट से बन के तैयार होती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो मैं तो चलती हूँ अपने मटर पनीर ख़त्म करने। आप जो इस रेसिपी को ट्राई करना और मुझे अपने फीडबैक ज़रूर देना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलो बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक की बाय बाय, टेक केयर। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए आप मुझे यूट्यूब पे सब्सक्राइब भी कर सकते हो और फेसबुक पे फॉलो भी कर सकते हो।